पहली बार थर थर कांपे रोहित और विराट गंभीर की एक गलती ने team india को किया बर्बाद। खाता भी नहीं खोल पाए पाँच बल्लेबाज। बन गया इतिहास का सबसे शर्मनाक रिकॉर्ड। आग का गोला बनकर मैदान में आए थे दो कीवी गेंदबाज। 80 मिनट की तबाही में team india की उड़ाई धज्जियाँ। सरफराज खान ने अपने पैर पर मारी कुल्हाड़ी। जायसवाल का भी हुआ बुरा हाल। एक साल के इतिहास में पहली बार बेंगलुरु की धरती पर बना शर्मनाक रिकॉर्ड। शर्म से झुक गया ROHIT SHARMA का सिर। बुमराह ने खाई बदला लेने की कसम। बेंगलुरु के एम चिन्ना स्वामी स्टेडियम में बारिश के बाद जब भारतीय टीम बल्लेबाजी करने के लिए मैदान में आई, तब 140 करोड़ हिंदुस्तानियों को अंदाजा नहीं था न्यूजीलैंड के दो गेंदबाज कितनी तबाही मचाने वाले हैं। चिन्ना स्वामी में भारतीय बल्लेबाजों के पैर कांपते रहे। पहली बार कप्तान ROHIT SHARMA का सिर शर्म से झुक गया। कोच गौतम गंभीर की एक गलती भारतीय टीम को इतनी भारी पड़ी कि भारतीय टीम इतिहास में पहली बार अपने घर में सबसे छोटे स्कोर पर ऑल आउट हो गई। गौतम गंभीर की गलती पर आएँगे और दो शर्मनाक रिकॉर्ड दिखाएँगे जो आज भारतीय टीम के लिए कलंक बन गए हैं। लेकिन पहले आपको भारतीय बल्लेबाजों की बर्बादी की कहानी दिखाते हैं। रोहित और जायसवाल जब ओपनिंग करने के लिए आए तब लगा था आज भी रोहित तूफानी अंदाज में कोहराम मचाएँगे और चौके छक्के उड़ाएँगे, लेकिन ROHIT SHARMA दो रन के निजी स्कोर पर बोल्ड हो गए। टिम साउदी ने रोहित को बोल्ड करके team india को संकट में डाल दिया। इसके बाद VIRATKOHLI मैदान में आते हैं। चिन्ना स्वामी स्टेडियम से पूरे देश को उम्मीद थी, लेकिन विराट खाता भी नहीं खोल पाए और नए नवेले गेंदबाज और रेक ने पवेलियन लौटा दिया। इसके बाद गौतम गंभीर ने सरफराज खान को मैदान में उतारा। शुभमन गिल की जगह सरफराज खान को प्लेइंग इलेवन में चुना गया था, लेकिन बाईस गज की पट्टी पर सरफराज के पैर भी कांपते रहे और बिना खाता खोले ही सरफराज खान भी मैट हेनरी का शिकार बन गए। दस रन के स्कोर पर भारत के तीन विकेट गिर गए थे। team india की साँसें थम गई थी, लेकिन इसके बाद यशस्वी जायसवाल भी तेरह रन के निजी स्कोर पर विकेट दे बैठे। अब केएल राहुल मैदान में आते हैं, लेकिन केएल राहुल भी खाता नहीं खोल पाए। ऐसा लग रहा था जैसे भारतीय बल्लेबाज खेलना भूल गए हों। केएल राहुल के बाद रविंद्र जडेजा भी जीरो के स्कोर पर आउट हो गए। यहाँ तक कि जडेजा के बाद मैदान में आए अश्विन भी खाता नहीं खोल पाए। पाँच बल्लेबाज बिना खाता खोले ही पवेलियन लौट गए थे। भारत के लिए ऋषभ पंत ने सबसे बड़ी बीस रनों की पारी खेली थी, लेकिन पंत भी अपनी गलती से मैट हेनरी की गेंद पर शिकार बन गए। CRICKET इतिहास में पहली बार अपने घर में team india सिर्फ छियालीस रन बनाकर ऑल आउट हो गई। मैट हेनरी ने पाँच और युवा गेंदबाज राक ने चार विकेट लेकर भारतीय टीम के बल्लेबाजी को तहस नहस कर दिया था। बेंगलुरु में पहले दिन लगातार बारिश के बाद खेल रद्द हुआ था। दूसरे दिन भी बारिश हुई थी, लेकिन इसके बाद भी गीली पिच पर रोहित और गंभीर ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी का फैसला कर लिया। कमेंटेटर चिल्लाकर कहते रहे, गीली पिच पर भारत को पहले गेंदबाजी करनी चाहिए, तेज गेंदबाजों को गीली पिच पर स्विंग मिलेगी, लेकिन भारतीय टीम ने बल्लेबाजी का फैसला किया और न्यूजीलैंड के गेंदबाजों ने स्विंग से कोहराम मचाकर भारतीय टीम को बर्बाद कर दिया। team india ने टेस्ट इतिहास में अपना तीसरा सबसे छोटा स्कोर बनाया है। पहली बार गौतम गंभीर भावुक होकर बैठे थे और पूरे दिन अपने फैसले पर पछताते रहे। खैर, आपको क्या लगता है, team india अभी भी इस मैच में पलटवार कर सकती है या नहीं? अपनी राय लिखकर बताइए और वीडियो को दोस्तों तक पहुंचाइए।